Hello students, today we will discuss about political science chapter 2, NAM role of the government in health on page number 227. Let's read, government does not have enough money and means. सरकार के पास प्रयाप्त धन और साधन नहीं है? Do you think this is true क्या आप जानते है सत्य है? Discuss health is a state of complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or informality, WHO. हम discuss करेंगे हम स्वास्ते पुन शारिडिक, मांसिक और सामाजिक कल्यान की अवस्ता है ना कि केवल बीमारी या दुरबलता की अनुपस्तिती. Health refers to our ability to remain free of illness and injuries. स्वास्ते का ताथ पर ये बीमारी और चोटों से मुप्त रहने के लिए क्रूर की ख्षमता से है. But health is not just about disease. We also need to think of other factors that impact our health. इसमें बताया गया है लेकिन स्वास्ते सिरी विमारी के बारे में नहीं है हमें अन्यकारगों के बारे में भी सोचना चाहिए जो हमारी स्वास्ते को प्रभावित करते हैं. For example, example के लिए, if people obtain clean drinking water or a pollution-free environment, they are likely to be healthy. उधारन के लिए यदि लोग स्वाच पेजल या pollution मुक्त बातारन प्राप्त करते हैं, तो उनकी स्वास्त होनी की संभावना है. On the other hand, if people do not have addictive food to eat or they have to live in flirty and dirty conditions, they will be increasing prawns to illness. और दूसरे हाथ पर, अगर लोगों की पास खाने के लिए प्राप्त बोजन नहीं है या उन्हें गंदी और गंदी की परिस्तियों में रहना पड़ता है, तो उन्हें बीमारी का खत्रा बढ़ जाएगा. All of us would obviously like to be active and in good. It spreads in whatever we may be doing. It is not healthy to be gloomy. हम सभी इस पर्स्ट रूप से कहेंगे, इस पर्स्ट रूप से हम कह सकते हैं, कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं, उसमें सभी अच्छी आत्माओं में शामिल होंगे. यह लंबे समय दर खीशने के लिए उदास निश्ट के लिए चेंज़ें के आप शेश भैपित होना स्वस्त नहीं हैं. अबिस्ट रूप से का अब बहुत से करेंगे. इंडिया has the largest number of medical colleagues in the world and in among the largest producers of doctors Approximately 15,000 new doctors qualify every years इसमें बताया गया है भारत में दुनिया के सबसे बड़े medical colleagues और डॉक्टरों के सबसे बड़े उत्पादगे लगबग 15,000 नए डॉक्टर हर साल योग्य होते हैं Healthcare facilities have grown substantially over the years In 1950, there were only 2717 hospitals in India In 1919, there were 11174 hospitals in 2000 The number grew to 18218 1950 में स्वासे सुविदाओं में उफिकास हुआ है 1950 में भारत में केवल 2717 अस्पिताल थे जो 1901 में 1114 अस्पिताल थे जिनकी संख्या बढ़कर 18218 हो गई India gates a large number of medical tourists from many countries They came to treatment in some of the hospitals in India That compare with the best in the world भारत में कई दीशों के चिकित्सा प्रेटक बढ़ी संख्या में आते हैं भारत की कुछ अस्पितालों में इलाज के लिए आते हैं ग्रामी शित्रों में जन संख्या के संबद में डॉक्परों की संख्या बहुत कम है अबाउट फाइफ निक पीपल डाइव फॉक्परों के संख्या आजादी के बाद यह लगभख अपरिवर्तित है हर साल मलीरिया से लगभख दो मिलियन मामरे सामने आते हैं और यह संख्या कम नहीं होती है we are not able to provide clean drinking water to all हम सभी को सच्छी जर उप्रब्द नहीं करा पा रहे है 21% of all communicable diseases are water born for example diarrhea, worms, hepatites, etc सभी रोग के 21% पानी के लिए उद्धारन के लिए diarrhea, घीडे, hepatites आधी पेदा होती है तो यह पीज़ आपको read करना है और इसे समझना है ठैंक्स